नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में तेलंगाना पोस्टल सर्किल में एक भर्ती का Notification जारी हुआ है, जो कि आपकी ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती है। इसके लिए एक Notification आज आपका जारी हुआ है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि तेलंगाना पोस्टल सर्किल का आपका एग्जाम पैटर्न क्या होगा, ते-, तेलंगाना ग्रामीण डाक सेवक का आपका जो सिलेबस है वो क्या होगा, तेलंगाना GDS का आपकी जो सैलरी वो क्या होगी, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट हुई सारी बातें हम इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। तो आज की जानकारी किस चीज़ के बारे में है, तेलंगाना पोस्टल सर्कल यानी GDS भर्ती 2020 का Notification आपका जारी हो चुका है। डाक विभाग ने तेलंगाना पोस्टल सर्कल में शाखा डाक मास्टर बीपीएम, सहायक शाखा पोस्ट मास्टर, मास्टर एबीपीएम और डाक सेवक सहित ग्रामीण डाक सेवक GDS पदों के लिए भर्ती अधिसूचना प्रकाशित की है। इस अधिसूचना के अनुसार इंडिया पोस्टल सर्कल ने GDS के 1150 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार पोस्ट ऑफिस भर्ती 2021 यानी पोस्ट ऑफिस रिक्वायरमेंट के लिए डाक विभाग की आधिकारिक वेबसाइट A P post dot in के माध्यम से 27 जनवरी से 26 फरवरी 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। यहाँ हम Telangana postal circle GDS भर्ती 2021, तेलंगाना डाक सेवक भर्ती 2021, Telangana postal circle GDS recruitment 2021 के अन्य विवरण जैसे कि आयु सीमा क्या होगी, शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, चयन प्रक्रिया क्या होगी, आवेदन शुल्क क्या होगा, इसके लिए आपको आवेदन कैसे करना है आदि के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो तेलंगाना ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी डिटेल के बारे में अगर बात करें तो ईवीएस के लिए 130 पद हैं, ओबीसी के लिए दो सौ उन्यासी पद हैं, पीडब्ल्यूडी ए के लिए 9 पद हैं, पीडब्ल्यूडी बी के लिए 14 पद हैं, पीडब्ल्यूडी सी के लिए 15 पद हैं, एससी के लिए 109 पोस्ट हैं, एसटी के लिए 65 पोस्ट है, यूआर के लिए चार सौ चौरासी पोस्ट है। टोटल आपकी 1150 पदों के लिए भर्ती है वो जारी की गई है। तो चलिए बात करते हैं इन पदों के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। तो आपके पास क्या है, 10वीं क्लास उत्तीर्ण होनी चाहिए किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से। साथ में आपके पास क्या कंप्यूटर का डिप्लोमा होना चाहिए, कम से कम 60 दिन का आपके पास क्या डिप्लोमा होना चाहिए। अगर ये दोनों चीज़ें आपके पास है तो आप इसके लिए क्या है अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं एज लिमिट क्या होगी आपकी। एज लिमिट के बारे में अगर बात करें तो मिनिमम एज आपकी 18 वर्ष होगी, मैक्सिमम आपकी 40 वर्ष हो सकती है। इसके अलावा आपको सरकारी नियमों के अनुसार छूट भी दी जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर बात करें तो स्टार्टिंग डेट क्या आपकी सत्रह जनवरी, सत्ताईस जनवरी 2020 से आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं तेलंगाना ग्रामीण डाक सेवक के। लास्ट डेट क्या होगी आपकी 26 फरवरी। अब बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस क्या होगी आपकी? एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में अगर बात करें तो जनरल और ओबीसी के कैंडिडेट है उनकी सौ रुपये फ़ीस होगी। एससी और एसटी के लिए कोई फीस नहीं है, यानी आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट ही आपका भरा जाएगा। तो आपको फीस का भुगतान कैसे करना होगा? ऑनलाइन माध्यम से करना है। ऑनलाइन माध्यम से कैसे? जैसे कि net banking, debit card, credit card के माध्यम से आप क्या है इसका भुगतान कर सकते हैं। अब बात करते हैं ग्रामीण डाक सेवक का आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा। तो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करें तो उम्मीदवारों का चयन है वो मेरिट लिस्ट के आधार पर आपका क्या चयन किया जाएगा। यानी जो दसवीं में आपके प्रतिशत है, मैट्रिक क्लास में जितने भी आपके प्रतिशत है उसी के अकॉर्डिंग क्या आपका सिलेक्शन किया जाएगा। यानी जितने भी हाईएस्ट जो परसेंटेज हो गए आपके एक हज़ार पचास जितने भी आपकी पोस्ट है उतने कैंडिडेट को क्या है मेरिट बेस के आधार पर क्या है चयनित किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपकी सैलरी क्या होगी। सैलरी के बारे में अगर बात करें तो तेलंगाना GDS Salary, तो इसमें दो स्लैब होंगे। एक होगा T R C four horse का स्लैब होता है जो लेवल फर्स्ट लेवल बोला जाता है इसको। ब्रांच पोस्ट मैनेजर की अगर बात करें, पोस्ट मास्टर की सॉरी, तो बारह हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपकी सैलरी होगी। टी आर सी फाइव के लिए साढ़े चौदह हज़ार रुपये आपकी सैलरी होगी। ए बी पी एम और डाक सेवक की अगर सैलरी के बारे में बात करें तो आपकी दस हज़ार रुपये सैलरी होगी minimum T R C A four horse के लिए। अगर फाइव हॉर्स के लिए अगर बात करें तो बारह हज़ार रुपये आपकी सैलरी होगी। तो इसमें अच्छी सैलरी है, अगर आप योग्यता रखते हो तो आपको ये फॉर्म ज़रूर भरना चाहिए। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी जिसमें मैंने आपको बताया कि अभी तेलंगाना में पोस्टल सर्किल में क्या है, ग्रामीण डाक सेवक यानी GDS की भर्ती का Notification जारी हो चुका है। और हमने डिस्कस किया कि तेलंगाना GDS का आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तेलंगाना GDS की सैलरी क्या है, तेलंगाना GDS की एग्जाम पैटर्न क्या है, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट में सारी बातें मैंने यहाँ पे की आपको क्लियर कर दी है। आशा करता हूँ मैंने आपको जानकारी दी, आपको अच्छी लगी समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको एक बेल आइकन भी दिख रहा है उसको आपको प्रेस कर लेना ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाल जाए आपके पास उसका Notification आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी देख सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।